ये वीडियो जो altcoin में धमाका होने वाला है उसके बारे में है पर हम आपको market cap dominance के बारे में बताएंगे bitcoin की वो बहुत जादा important है बट क्यूं किन 10 altcoins में धमाका होने वाला है वो मैं आपको proof के साथ बताऊंगा towards the end of the video और भी बहुत सारी बाते करेंगे bitcoin की market dominance गिरती जा रही है यह हमने आपको सबसे पहले बताया था अपने special altcoins का भी थोड़ा से जिक्र करेंगे जो हम बताते रहते हैं आपको जो 4-5 हमारे radar में है और सबसे बड़ा कारण बताएंगे कि top 10 altcoins में क्यूं बड़ा धमाका आने वाला है मेरा नाम रोहित है आप अच्छे से जानते हैं अब मुझे क्या लग रहा है आज के थोड़े से एक declining triangle से या falling wedge इसको हम कहते है technical term में उससे कि हम यह वाला जो बॉक्स है यह बहुत जल्दी तोड़ देंगे अगर इस weekend पे नहीं तो definitely Monday को तो तोड़ देंगे मैं आपको बताता हूं क्यों क्योंकि जब से हमारी हमारे 1500 से correction मिल चुकी है जो हम अलड़ी अपने channel पर बार बार बताते आ रहे हैं पर इस बार की जो correction है जो कल शाम से जो correction आई है वो correction जो है हमें एक falling wedge बनाती हूं दिख रही है जो कि अच्छा trend है ऐसे लगातार price उपर जाए वो एक अच्छा नहीं है बड़ यह जो sideways correction है जो एक falling wedge बना रही है let me just try to you know make a falling wedge design for you इससे क्या पता चलता है इस wedge को तोड़ता है जब भी हमारा pattern let me just pick up the line here तो जो हमारा falling wedge बन रहा है यह इस समय जो इसकी height होती है मैं जो green वाली candle है इसकी height के बराबर यह pump लेता है जब भी इसससे हम breakout करते हैं और वो हमारा मोटा मोटा इस orange box क तो तोड़ देगा या orange boxy ceiling को 51,580 को test करके वहां से rejection लेगा तो देखते हैं कैसा बनता है तो जब जब यह price आ 48,049 पे जा रहा है वो हमारे लिए एक अच्छी opportunity long लेने के लिए short term के लिए but long term के लिए तो देखो अगर आपको long लेके छोड़ना तो बहुत ही अच्छा है क Bitcoin की dominance क्योंकि गिरती जा रही है वो भी अच्छा point है काफी सारे लोगों ने दो लोगों ने अक्छी लिए कल कॉमेंट कि कि लक्स आलगों के बारे में आपने काफी time से बताया नहीं है तो लक्स आलगों ने हमें करीब करीब एक महीने पहले ही buy signal देदिया था और सबसे पह कोईन में जब 70% का pump आता है तो आप लगा सकते हैं हिसाब बाकी altcoins में आप सब लोग 100-100% profit पर बैठे हुए और यह ज़स्टिक शुडवात है क्योंकि लक्स आलगों ने अभी भी हमें consolidation या sell का signal नहीं दिया है और आसपास भी नहीं है हमारे पास लक्स आलगों का यून प गोल्डन क्रॉस के बारे में बता दिया exact date golden cross की क्या आएगी और उसके बाद क्या होता है यह आप अच्छे से जानते हैं आप सब लोगों ने death cross देखा है तो golden cross के बाद क्या bump फूटते हैं क्या धमाका आता है क्या pump आता है वो सब आप जानते ही है Ethereum के price पर चलें Ethereum में देखिए मैं आपसे माफी चाहता हूँ मैं आपको एक महीने से कह रहा था कि जब Ethereum का price हमारा orange box तोड़ेगा तो उसके बाद उसमें 4000 dollar पर जाके रुकेगा हुआ क्या कि वह वहां से रुका ही नहीं उसने एक बार तोड़ा के वर और यही chance होता हमारे प अब हमारा दुबारा से एक falling wedge बन रहा है जो कि दुबारा से एक बहुत bullish indication है तो फिलाल मैंने अपने Ethereum की longs को exit कर लिया है जैसे पिसली बार भी देखो हमारा करीब 6-7 तीन-4 दिन पहले बना था rising wedge और उसके बाद हमारा sorry falling wedge उसके बाद हमारा एक pump आया था दुबारा से same formation हो रही है 4 hour leap तो यह chance है कि अब यह जब यह तोड़ेगा मैं आपको यह बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि अब 3900 पे अभी के अभी long ले लो सुबह मैंने आपको समझाया था कि आप stock RSI के bottom पे आने का wait करो उसके बाद आप long लो और 4X या 5X या 6X लो जादा लोगे तो फिर 4000 पे अपना support बना लेगा तो फिर आप almost almost यहां से अगर हम देखे तो 20% pump है और 4X पे भी आप 80% बना सकते हो बाकि अगर आप day devil हो risk taker हो तो हमारे इन account से login करके आप Femix पे buybit पे और ctrade पे account बना सकते हो इन पे up to 100% तक आपको leverage मिलता है और sign up करने पे ही आपको bonus मिलना श दोस्तों मैं मुझे लगता है कि शायद मैं 15 जून से आपको बता रहा हूं कि यह 39% पे जाएगी उसके बाद मैं देख रहा हूं कहीं सारे यूट्यूबर्स हमें copy करना शुरू कर दिये हैं आपने सबसे पहले इसी channel पर सुना था आप जानते हैं bitcoin की dominance 39% पे जाएगी क्यो है fundamentally जैसे XRP में भी problem चल रही थी उसके बावजूद भी हर altcoin कम से कम 50% pump किया है even ICB भी मुझे लगता almost 100% pump कर चुक है अपने you know 20 July के low से that shows कि bitcoin dominance कितना important role play करती है bitcoin की dominance इसमें करीब-करीब 40% है altcoin की भी करीब 20% है और हम बाकी altcoins पे नजर बना के बैठे हुए कि Solana की कितनी ह है Matic की कितने उसके हिसाब से आपको prediction देंगे हां हम कुछ 5-6 super coins की भी बात कर रहे हैं कहीं दिनों से उनके बारे में आपको detail में बताता हूँ rainy coin में हलका सा correction आया हूँ है बड़ अगर आप rainy coin की journey देखें पिछले दो हफते की जब से हमने आपको बताना शुरू किया था तब से उसमें जबरदस उचाल है I think almost 4-5x का growth आ चुका है almost हमने जो जो coin भी बताया है इस platform पे चाहे वो bet you है चाहे rainy coin है चाहे और भी pollinate भी हमन जबरदस पंप चल रहा है तो अगर मैं in coins की बात करूं जो अपने आप में solid use cases हैं कोई betting industry को कोई crowdsource funding को revolutionize करने ही जा रहा है और अच्छे customer base भी इनके पास और इनकी market cap a few million dollar से के विल 100 million dollar से भी कम है जातर की तो आप लगा सकते हैं हिसाब कि जो coins हम आपको बताते हैं वो कि इसनी research के बाद आती है और उसमें कितना immediate pump आता है और मैं हमेशा आपको recommend करता हूं कि आप इसमें ज्यादा अपनी life earning मत लगाएं ज्यादा से ज्यादा पांसो यह 1000 रुपे लगाएं क्योंकि यह 100 X 1000 X potential के coins हैं तो अगर आप 1000 रुपी भी लगाते हैं तो वह 1,000 बन सकते है बड़ वह 1000 के 0 होने के chance भी होते हैं क्योंकि आपकी जो top 20 alt coins है जो एक से लेकर 20 के बीच में आते हैं solana, cardano, matic तक या even dodge coin वगार यह कभी 0 नहीं होगे क्योंकि इनकी age हो चुकी है, इनके fan base बन चुके है, मैं आपको बताऊंगा अभी इनके fan base के बारे में और क्यों यह 0.005 पे हमने आपको बताया था, और आज की rate में यह 0.06 पे share rate कर रहा है, if I am able to see it right, तो यह almost अभी इसमे एक बड़ी विक आई थी चार दिन पहले, जो green candle आप extreme left पे देख रहे हैं, उसके बाद तो यह 0.17 पे चला गया था, यानि कि 30 X तक, और इस समय भी हमारे recommended price से करीब 12 X पे है, और मुझे लगता है कि यह अभी भी शुरुवात है, क्योंकि इन में बहुत potential है, यह इनके use case इतने strong है, यह view, इनके पीछे की जो team है वो इतनी strong है, जैसे मैंने आपको bet you का कल बताया, bet you का भी हमने अभी कल बताया था और अगर आप यह one hourly candle देखें, तो कल के price स हमारा मोटा मोटा 3X या 3.5 गुना अलरी हम हो चुके है, क्योंकि यह इतने early stage पर है, इनके pre-sale आ रही है, इनके pancakes swap listing आ रही है, इनकी bet you की अपनी खुद की game निकल रही है, जिस पर आप real time में, और मैंने आपको बताया भी तकरीब 30-40 billion dollar की bets इस पर real life में लग चुकी है, तो यह सारे सिर्फ एक concept level पर नहीं है, यह real coins है, tellos के बारे में हमने आपको बताया था, pump आया, अगर आपने अगस्त के beginning में जो हमने पहली बार बताया था, तब खरीद लिया होगा, तो अच्छा pump आया, अगर आपने profit नहीं बुक किया, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, I'm not like बाकी यूट्यूबर्स की तरह किया रहे, अपने party मिस कर दी, मैं आपको tellos के बारे में एक बात बताता हूँ, अगर इसमें यह थोड़ा सा correction आया है, फिर भी अगर आपने उस price पे लिया था, जो हमने 14 अगस्त के आसपस बताया था, तब भी आप almost 3-4x है, पर अभी भी जो एक correction है, यह एक बहुत अच्छी buying opportunity है, right, आप tellos को जाके uniswap पे buy कर सकते हैं, काफी सरे लोग comment करके पूछते हैं कि कैसे buy करें, क्यूं करें, I think uniswap पे buy करना बहुत यह आसान है, uniswap पे जाके आप इसको coin को search करना है, या pancake swap है, जिस भी coin के हम बात कर रहे हैं, इन उसके बाद जाके आप उसमें अपने cold wallet से पैसा Ethereum transfer कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल safe है, और फिर purchase कर सकते हैं, या आप YouTube पे search कर लीजिए, बहुत simple तरीके से कहीं लोगों ने समझाया हुआ है, rainy coin के card game के बारे में हम बताते जा रहे हैं, और उसमें अच्छी बात क्या है, यह pump लेता है, फिर थोड़ा सा विश्राम करता है, फिर pump लेता है, फिर विश्राम करता है, जो कि मेरे विचार से एक बहुत अच्छी habit है किसी भी coin की, लगातार pump लेते हो, तो फिर आपमे टेलोस जैसा लंबा decline आता है, बट रिनी को अच्छी चाल चल रहा है, क्योंकि इसके इवेंट्स भी अच्छे अच्छे आ रहे है, हमने आपको कल भी एक वीडियो के बारे में बताया था, शायद परसों बताया था, माफ कीजिएगा, बट इसमें pump के बाद हलका सा correction आता है, बट हमेशा ये अपना higher low बना रहा है, है ना, तो higher low बना रहा है, और अगर आप lifetime earning देखे तो almost 1300% ये pump हो चुका है, बट हमने आपको करीब एक हफते बताया था, तब से जो रेनी कॉन में है, almost करीब 6x growth आईए, बट अभी 5% गिरा हुआ है, तो मैं आपको बस ये बता रहा था, कि ये रेनी कॉन में एक अच्छा nature है, कि ये लगातार ऊपर नहीं जा रहा पर टेलोस में अभी अच्छा उतार आया है, तो हम खरीच सकते हैं अभी, तो ये सारे हमारे अच्छे coins हैं, जिनके fundamentals अच्छे हैं, VU का मैं अलड़ी बात कर चुका हूँ, कॉस्मोस की लास्ट में बात करूँगा, कॉस्मोस के बारे में हमने आपको कुछ दिन पहले बता होता है, Ethereum के पीछे Vitalik है, Cardano के पीछे Charles Hawkingson है, Binance के पीछे CZ है, बहुत ही powerful entity, XRP के पीछे Brad Gerling House है, Solana के पीछे FTX Exchange और Alameda Research है, Dogecoin के पीछे Dodge Father हमारे है, Uniswap के पीछे Hidden Adams है, Charlie Lee है Chain Link के पीछे, Link के पीछे मुझे याद नहीं आ रहा है, बड़ा ही नाम है, Bitcoin Cash के पीछे Roger है, Polygon, Matic हमारे जो, नीचे गरम जायें सोड़ा सा, Terra Luna के founder का नाम नहीं आदा, बड़ इनके पीछे जो personality से Polygon के संदीप है, Avalanche के पीछे भी मैं उनके founder का नाम, बड़ हमारे ये groups में बहुत नाम इनके प्रचलित हैं, Justice Swan है, Tron के, FTX फिर दुबारत से Alameda, बड़ी-बड़ी कंपनियों की backing है इनको, ये मैं सिर्फ अपने top of the mind से आपको बता रहा हूँ कि कौन-कौन से लोग इसको support कर रहे हैं, और ये अपने आप में billionaires और अपने आपे बहुत influence हैं, वैसी कॉस्मोस के मैंने बात शुरू करी थी, तो मुझे इसलिए आद आगया, ये सारे बड़ इसको कभी zero नहीं होने देंगे, उल्टा बहुत highly chance है कि ये यहां से 4-5-5x करेंगा अगर bull run continue होती है, तो इसलिए मैं आपको कह रहा था कि आप बेचने की बिल्कुल भी मत सोचना, और altcoins आपको इतना surprise करेगा, जैसे ही bitcoin की dominance है, वो 39.5 के आसपास आती है, तब तक हमें ब आज hopefully कोशिश करेंगे, एक वीडियो और बनाएं, एक दो hidden altcoins, और हम research कर रहे हैं उनके उपर, उनकी team के उपर, उनसे हम personally interview लेके बात करते हैं, तब जाके मैं recommend करता हूँ, मैं तो अपना पैसा तभी लगाता हूँ, जब risky points में, जब मुझे बहुत ज़्यादा surety हो, तो मेरी वीज में जिकर किया था, जहां पर मैं आपको ये basically बताना चाहता था कि जो top 10 या top 20 altcoins हैं, उनके पीछे कितने मजबूत हाथ हैं, आप लोग सिर्फ dogecoin और Elon Musk के बारे में जानते हैं, बड मैंने आज आपको इस वीडियो में करीब करीब 20 coins और उनके कौन से owners, founders, investors, investment firms उनके पीछे कौन सी हैं, वो सब बताया, एक सांस में जितना मिर को जल्दील्दी याद आ रहा था, बड़ हां, important है आप लोग विश्वास करें, सिर्फ bitcoin ही crypto नहीं है, altcoins are very very powerful, आपका portfolio healthy होना चाहिए, risky भी लो, मैं आपको आज करीब 4 या 5 risky coins के बारे में बताया, उसमें बहुत चोटी investment करो, और हाँ, day trade के बारे में, मैं आपको telegram पे, शाम पे हम live आ रहे हैं, उसमें मैं आपको बताऊंगा, कौन कौन सी day trade short term trade ले सकते हैं, मोटा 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 मैं आपको बताता जा रहा हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि आप खुद सीखें, किसी पी विश्वा राउंड के, दोस्तों giveaway में participate करो, comment के साथ अपना finance smart chain address लिखना बहुत जरूरी है, आप disqualify हो जाएंगे, अगर आप अपना finance smart chain का address नहीं लिखते हैं, यह हमेशा है याद रखिएगा, क्योंकि उससे फिर मुझे बाद में winner को ढूनने में बहुत लिक्कत होती है, इसलिए मेरा पहला criteria है, कि अब finance smart chain का address जरूर लिखना है, तो thank you दोस्तों, I hope आपको वीडियो पसंद रही हो, आप जरूर लाइक करना, बिल्कुल मत भूलना, अपने सवाल भी लिखो comment में, रात को उसके answer मिलेंगे आपको telegram पे, और चैनल को subscribe आपने किया हुआ है, I'm sure, thank you दोस् जै हिंद